कि आज़ादी के बाद जिन लोगों की सत्ता और सरकार थी इस राष्ट्र में, वो लोग इस राष्ट्र में बाबर बाबर के औलादों का, अकबर और अकबर के औलादों के नाम पर देश की राजधानी दिल्ली जैसे जगहों पर रोड बनाने का कार्य करते थे। किसी के भी दिमाग में नहीं आता था कि हमारे आराध्य राम या कृष्ण या शिव के नाम पर रोड बनाया जाए। लेकिन जब हम राम का चर्चा करते हैं तो राम सिर्फ एक पार्टिकुलर अयोध्या शहर में या Uttar Pradesh तक सीमित नहीं है या सिर्फ भारतवर्ष में सीमित नहीं है। जब हम राम का नाम लेते हैं तो संपूर्ण पुरुषार्थ का भाव सामने आता है और वो पूरे दुनिया में प्रसिद्ध हैं, पूरे दुनिया में उनको चाहने वाले लोग हैं। अब कौन से कार सेवक? ऐसे कार सेवक जो कि अपने हक की लड़ाई लड़ रहे थे राम के देश में, राम के राज्य में, राम के मंदिर के निर्माण का मार्ग प्रशस्त करने के लिए आंदोलन कर रहे थे, धरना कर रहे थे, उसके वजह से बाबरी हुई थी, आपको याद होगा बहुत अच्छे तरीके से। उन कार सेवकों पर गोली चलवाया जाता है मुल्ला मुलायम के द्वारा और उसके बाद 200 से ज़्यादा कार सेवक वहाँ पे ऑन द स्पॉट मारे जाते हैं। हम एक मत को मानने वाले लोग हैं और एक मत मेरा ये है कि क्या भारत में ram amndir नहीं बनेगा, क्या भारत में कार सेवकों का वैल्यू नहीं दिया जाएगा, तो हम मक्का मदीना जाएंगे करने। मक्का मदीना में जाकर ये लोग शैतान पर पत्थर मारते हैं, वहाँ पर पत्थर मारने का कार्य करें, कोई भी हिंदू वहाँ नहीं जाता है। अयोध्या हमारी सांस्कृतिक, पौराणिक और आध्यात्मिक नगरी रही है और उसको जिस रूप से विकसित किया जा रहा है तो वहाँ पर जिसका जिसका खून पसीना लगा है, किसी के निराश होने से हमें और नाराज होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। हम गलत क्या कर रहे हैं? हम संविधान सम्मत, कानून सम्मत जो कार्रवाई सरकार ने किया, सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसीजन दिया, हम न्यायपूर्ण तरीके से उसका पालन करने का कार्य कर रहे हैं। तो जब हम न्यायिक व्यवस्था में विश्वास रखते हुए उसका पालन कर रहे हैं, हम संविधान को मानते हुए हर एक चीज़ को संविधान सम्मत कार्य कर रहे हैं, तो वहाँ पर कोई नाराज होता है तो उसको नाराज होने दीजिए। अगर मुस्लिम समाज बाबर और अकबर के मूर्ति बनवाने से खुश हो जाएगा तो हम कभी भी ये नहीं कर सकते हैं कि हम मुस्लिम समाज को खुश करने के लिए यहाँ पर बाबर और अकबर के नाम पर रोड बनाएंगे और मूर्ति बनाएंगे। आप नाराज हो या खुश हो, जो राष्ट्र में न्याय के बदौलत कार्य होगा, जो राष्ट्र के लोगों का, जो राष्ट्र के हित के बारे में सोचने वाले लोगों का डिसीजन होगा, हम उनके मनोदशा के अनुसार कार्य करने का काम करेंगे। और वहीं YogiAdityanath के नेतृत्व वाली नीति वाली सरकार Uttar Pradesh में कर रही है, जो आपने केशव प्रसाद मौर्य के मुंह से आज सुना।
लेकिन आपको लगता है कि इसके बाद जिस तरीके से UP चुनाव है अगले साल, क्या भाजपा को ये चीज़ें फ़ायदा देंगी या नुकसान?
बात फायदा या नुकसान का नहीं है। मैं आपसे बता देना चाहता हूं कि धार्मिक कार्य करना अपने जगह पर है, विकास का कार्य करना अपने जगह पर है। और जब हम चुनाव का बात करते हैं तो कहीं ना कहीं एक पढ़े लिखे नौजवान के रूप में मैं इस बात को मानता हूं कि कहीं का भी चुनाव विकास के नाम पर होना चाहिए। और जब हम डेवलपमेंट का बात करते हैं तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि पिछले चार से साढ़े चार साल बरसों के अंतर YogiAdityanath जी ने Uttar Pradesh में जितना विकास का कार्य किया है उतना देश में किसी भी राज्य के किसी मुख्यमंत्री ने नहीं किया है। तो अगर आप डेवलपमेंट का भी बात करें तो हम नंबर वन हैं। अगर आप सबको साथ लेकर चलने का बात करें तो हम नंबर वन हैं। अगर आप धार्मिक संस्थाओं का बात करें, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, मुसलमान भी YogiAdityanath के सरकार में मुहर्रम मनाते हैं, ईद मनाते हैं, बकरीद मनाते हैं। किसी को कोई परेशानी हुई हो तो हमें बताइए। आप अपने आप को सेकुलर बताने वाले लोग मुजफ्फरनगर में जब दंगा होता है तो ये लोग किसी हिंदू समाज के घर पे नहीं जाते हैं, लेकिन यहाँ से मनमोहन सिंह और सोनिया गांधी वहाँ पर जो लोग पीड़ित पक्ष के पास नहीं जाकर जो लोग कष्ट देने का काम करता है, जो लोग दंगा भड़काने का कार्य करता है, उसके घर ये लोग जाते हैं। तो आज तो राष्ट्र में ऐसे लोगों की सरकार है जो कि राष्ट्र धर्म का पालन कर रहा है, राजधर्म का पालन कर रहा है। एक तरफ विकासवाद की गंगा बह रही है, दूसरे तरफ जिस धार्मिक जकड़न से हमको मुक्त करने की कोशिश की जा रही थी, ये इनके इन प्रकार षड्यंत्र रचकर उसको हटाने का कार्य योगी सरकार ने किया, उनके नेतृत्व वाली सरकार ने किया है। तो चुनाव बिल्कुल वहाँ पर डेवलपमेंट पे होगा, लेकिन कहीं ना कहीं जितने सारे राम भक्त हैं, जो राम को चाहने वाले लोग हैं, उनके मनोदशा पर इस बात का असर पड़ेगा और ये वो इस बात को समझेंगे, उनके जेहन में ये बात जरूर आएगा कि कैसे जब samajwadi party के गुंडों की सरकार थी तो संविधान को साइड रख के, कानून को साइड रख के कारसेवकों पर गोली चलवाने का कार्य किया गया था, वो निर्दोष और निहत्थे कारसेवकों पर।
लेकिन लेकिन अगर राम भक्तों के मनोदशा पर फर्क पड़ेगा तो कारसेवकों पर गोली चलाने वाले मुलायम सिंह और akhilesh yadav की मनोदशा कैसी होगी इसके बयान के बाद?
जी अब ये समझने का फर्क है। जो कब्रिस्तानों की घेराबंदी के लिए छः छः हजार करोड़ रुपए अपने वार्षिक बजट सत्र से देने का कार्य करेगा, जो मुस्लिम अपीजमेंट ऑफ पॉलिटिक्स का काम करता है, तो हम उसके बारे में ज़्यादा सोचने वाले नहीं हैं। उनका जो कार्य हो करते रहें, लेकिन हमारा कार्य है कि जब हम चर्चा करते हैं, जब हम शपथ लेते हैं, तो हम बोलते हैं कि भारत की एकता, अखंडता और एकरूपता को बनाए रखेंगे, अक्षुण्ण रखेंगे, तो हम उसके साथ कार्य करने वाले लोग हैं। जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है वो राष्ट्र के एकता को, अखंडता को बरकरार रखने वाली सरकार है। तो राष्ट्र के एकता और अखंडता को बरकरार रखने के लिए सरकार को जो कुछ भी करना पड़ेगा उसके लिए सरकार तैयार है। उसके लिए किसी विपक्षी दल के मनोदशा पर, मनोवृत्ति पर क्या फर्क पड़ता है, उतना सोचने का जो सही कार्य कर रहा है उसके पास पत्रकार महोदय समय ही नहीं है। लेकिन जो कुछ भी हो रहा है न्याय संगत हो रहा है, वहाँ के लोगों के हित में, जनता के हित में कार्य हो रहा है। और आप विश्वास मानकर चलिए कि इसका कहीं ना कहीं सकारात्मक परिणाम आने वाले 2022 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आपको देखने को मिलेगा।
लेकिन और राजभर की खास मुलाकात हुई है, क्या लगता है कि ये मुलाकात कितनी खास रही होगी और किस तरीके की रणनीति ये लोग बना रहे हैं? क्या इनका गठबंधन UP में कामयाब होगा?
कौन से राजभर की आप बात कर रहे हैं? ओम प्रकाश राजभर। ओम प्रकाश राजभर का राजनीतिक इतिहास जब आप जानेंगे तो आपको मैं बताना चाहता हूं, कि 2017 मात्र एक पहला समय था, वो चुनाव तो कितने समय से ऐसे राजनीतिक वोट के दल्ला, उसको मैं राजनीतिक वोट का दल्ला बोलता हूँ, दलाल है, अपने जाति का दलाली करने का वो काम करता है ओम प्रकाश राजभर, जैसे मुसलमान के दलाली करने का कार्य करता है असदुद्दीन ओवैसी। ये सब दल्ले हैं, ये सब दल्लों से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। जहां विकासवाद का बात होगा, जहां राष्ट्रवाद का बात होगा, वहां हर एक राष्ट्र का नागरिक जो राष्ट्र को एक करना चाह रहा है, जो देश को आगे बढ़ाना चाह रहा है, वो इन दल्लों का कोई बात नहीं सुनेगा। 2017 से पहले ओम प्रकाश राजभर अपने राजनीतिक जीवन में, सार्वजनिक जीवन में एक चुनाव नहीं जीत पाए हैं और उनको मुख्यमंत्री बनना है। इन लोगों को आप जब ओम प्रकाश राजभर का बात करें, आप इमेजिन कीजिए कि एक तरफ लोग किसी राज्य को, किसी देश को, एक तरफ वहाँ का सन्यासी बोलता है कि Uttar Pradesh को उत्तम प्रदेश बनाएंगे, और ये क्या बोलता है कि सब लोग मेरे साथ आकर मिल जाओ, मुख्यमंत्री की कुर्सी बांट लेंगे, 5 लोग मिलेंगे तो एक एक साल मुख्यमंत्री बन जाएंगे, 10 लोग मिलेंगे तो छः छः महीने मुख्यमंत्री बन जाएंगे। अब राजनीति का मतलब क्या होता है? राजनीति में कोई इंसान आता है जनता के कार्यों को करने के लिए, अपने निहित स्वार्थ को साइड करके, और उसको दिन प्रतिदिन योगी और मोगी, modi चरितार्थ करके दिखा रहे हैं। दूसरी तरफ क्या बोलता है कि हमें मुख्यमंत्री बनना है, सब हमारे साथ मिल जाओ, एक एक साल के लिए मुख्यमंत्री की कुर्सी बांट देंगे, छः छः साल के लिए, मतलब लोकतंत्र में खुल, खुला लूटतंत्र करेंगे। और लोग पागल नहीं है भाई साहब, लोग समझ रहे हैं इस बात को, लोग इस बात को समझ रहे हैं। वहाँ पर लड़ाई जो मुल्लों के, कठमुल्लों के वोट के लिए है, तो ये लोग आपस में उसका शेयर और खेला खेलते रहे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। हम उनमें भी जो राष्ट्र को एक लेकर चलने वाले इंसान है, वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट करने का कार्य करेंगे। दो तरह के लोग हैं, कलाम को मानने वाले हैं, कसाब को मानने वाले हैं। मैं बार बार बोलता हूं, तो जो कलाम के पद चिन्हों पर चलने वाले हैं वो जरूर भारतीय जनता पार्टी का सपोर्ट करेंगे, क्योंकि उनको पता है कि भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है। बाकी जिसका आदर्श कसाब ही हो जाएगा, जिसका आदर्श बाबर और अकबर ही हो जाएगा, उनसे उम्मीद करना बेईमानी है, और हमारे जैसे लोग उनसे कोई उम्मीद नहीं करते हैं। और ये ओम प्रकाश राजभर जैसे दलालों का नाम मत लिया कीजिए, ये सब ऐसे दलाल हैं कि 2022 में इनकी खटिया खड़ी हो जाएगी। एक बार गलती से विधायक बन गए हैं जीवन में, अब इनको विधायक की कुर्सी और कभी लखनऊ के विधानसभा में कोई कुर्सी आपको नहीं दिखेगी कि इनको मिलने जा रही है। ऐसे लोगों को वैल्यू देकर हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। क्या है उसके पास?
लेकिन आज के टाइम में मीडिया तो हाईलाइट कर रहा है ना उनको।
देखिए, दो तरह का मीडिया है। एक मीडिया है जो नेशनलिस्ट मीडिया है, और दूसरा मीडिया क्या है कि बिना किसी कारण के modi का विरोध कर दो। जब तक बिना किसी कारण के modi का विरोध नहीं करेंगे तब तक उन्हें रात में नींद ही नहीं आएगा, चैन से वो सो ही नहीं पाएंगे। अब ये सब मीडिया कौन है? खबीस कुमार के नेतृत्व वाले जितने सारे मीडिया लोग हैं, बहुत सारे ऐसे मीडिया लोग जिनको कि मजबूरन हटाना पड़ा मीडिया हाउसेस को, ये लोग अपना अपना चैनल खोल लिए और थोबड़ा लेकर चले आते हैं। जैसे अजीत अंजुम हो गए, अभिसार शर्मा हो गए, पुण्य प्रसून वाजपेयी हो गए। तो ऐसे सारे लोगों से क्या फ़र्क पड़ता है? ये तो वो लोग हैं जो हमेशा आपको एक वो पक्ष दिखाने का कार्य करेंगे जहाँ से कहीं ना कहीं देश का एकता और अखंडता तोड़ने का कार्य किया जाए। आप हमको बताइए कि इस राष्ट्र में जो हिंदुओं का राष्ट्र है, मैं बोलता हूँ ये हिंदुओं का राष्ट्र है, और जब मैं हिंदू का बात करता हूँ तो हिंदू कोई मजहब या समुदाय या धर्म नहीं है, हिंदू जीवन जीने का कला सिखाता है। वहाँ पर आप कलाम के नाम से रोड बनाए हैं, हम स्वागत करते हैं। वहाँ पर आप बाबर और अकबर को श्रेय देने का कार्य करते हैं। ताजमहल जैसे जगह को आप कोशिश करते हैं, ताजमहल से क्या सुंदर जगह मोन्यूमेंट नहीं है इंडिया में, एक से एक मोन्यूमेंट है, कोशिश तो किया जाए उसको हाईलाइट करने का। तो ये सारे वो लोग हैं जो लोग को राष्ट्र की ना संप्रभुता पसंद आती है, ना जो राष्ट्र हमारा भारतवर्ष का जब हम चर्चा करते हैं तो भारतवर्ष क्यों फेमस है, प्राचीन काल में हमारे पास क्या था, उनको उससे पसंद ही नहीं है। उनको बोलिए कि देश के पारंपरिक वेशभूषा को फॉलो करो, बोलेंगे नहीं नहीं नहीं, ये हमारे आज़ादी का हनन है। लेकिन उनको अगर बोलिए कि पूरे वेस्टर्न कल्चर को फॉलो कर देंगे तो बोलेंगे हाँ हाँ हाँ, सही मायने में यही लोकतंत्र को बचाने का कार्य किया जा रहा है। और जो लोग ऐसा कार्य कर रहे हैं उनका काम ही है। तो ये अलग ग्रुप ऑफ पीपल हैं, उनसे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बाकी जो राष्ट्र को मानने वाले लोग हैं, जो राष्ट्रवाद में विश्वास रखने वाले लोग हैं, जो एकता, समरूपता और अखंडता में विश्वास रखने वाले लोग हैं, आप मान कर चलिए कि 2022 के चुनाव में वो लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा रहने का कार्य करेंगे और प्रचंड बहुमत से भगवाधारी की सरकार Uttar Pradesh में बनेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।